हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Supriya Kitchen TV पे। चलिए आज का रेसिपी देख लेते हैं। बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी भी है। देखिए, आप वही रोज़ रोज़ के खाकर बोर हो रहे हैं तो वही चपाती, वही रोटी वगैरह। चलिए आज आप एक नया रेसिपी बनाएंगे सुबह के breakfast के लिए। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी भी है और सिंपल भी है। देखिए, मैंने यहाँ पे डेढ़ कप जितना जो है गेहूं का आटा लिया हुआ है। उसके बाद थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे ताकि अच्छा सा टेस्ट आने के लिए। थोड़ा सा नमक डालने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा अजवाइन लिया हुआ है, इसका अच्छा सा फ्लेवर और टेस्टी बनाने के लिए। देखिए, अजवाइन थोड़ा सा क्रश करके डालना होगा। और यहाँ पे एक छोटा चम्मच जो है मैंने यहाँ पे तेल डाला हुआ है, आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते। देखिए, अच्छा सा मुट्ठी जैसा बन रहा है। चलिए अब इसे एक परफेक्ट सा डोई बना लेते हैं। जैसे आप रोटी के लिए या चपाती के लिए डो बनाते हैं ना, बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे डो बन बनाना होगा आपको। देखिए, अच्छा सा डो हमारा बन के रेडी हो चुका है। चलिए अब इसे ढककर पाँच मिनट के लिए रख लेते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे डेढ़ कप जितना जो है मटर लिया हुआ है। आप सोच रहे होंगे मटर की सब्जी बनाने तो बिल्कुल भी नहीं है। मैं यहाँ पे एक अच्छा सा breakfast बनाने जा रही हूँ। देखिए, मटर के एक मिक्सी जार में डाल लेती हूँ। उसके बाद यहाँ पे चार पांच लहसुन की कलियाँ लिया हुआ है और लहसुन की कलियाँ डालने के बाद दो चार हरी मिर्च और अच्छे से थोड़ा सा इसके ऊपर थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड करेंगे। चलिए, धनिया आप चाहे तो मेथी पालक का भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपको धनिया पत्ता नहीं है तो। देखिए, मैंने यहाँ पे इसे अच्छा सा दरदरा सा पीस लिया हुआ, ज़्यादा बारीक नहीं बनाने हैं आपको, दरदरा सा पीस लेना है। चलिए इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। देखिए, बहुत ही हेल्दी रेसिपी और टेस्टी भी है। चलिए अब इसे थोड़ा सा मसाला ऐड करेंगे। देखिए, मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच जो है गरम मसाला लिया हुआ है और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और उसके बाद थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने टेस्ट के अनुसार इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक, देखिए ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करना है आपको मसालों का, नहीं तो टेस्ट बिगड़ जाता है। थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे। देखिए, सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए, चलिए हमारा जो बैटर है बन के रेडी हो चुका है, परफेक्ट सा मसाला। हमारा डोई देख लेते हैं, हमारा डोई जो है सॉफ्ट हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। आप सोच रहे हैं परोठा बना रहे तो बिल्कुल भी नहीं है, परोठा नहीं बना रहे, रोज़ रोज़ वही परोठा खा के बोर हो रहे तो आप एक डिफरेंट सा रेसिपी बनाने जा रहे हैं। देखिए, आपको जितना चाहिए उतना आप डोई ले सकते हैं। एक साइड में छोटा सा ऐसा होल कीजिए। देखिए, ऐसा कटोरी जैसा बनाना होगा आपको। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ना कटोरी हमारा। चलिए अब इसमें जो हमने मसाला बनाया था इसमें डाल लेते हैं, स्टफिंग कर लेते हैं। स्टफिंग करें तो परोठा बनाने बिल्कुल भी नहीं। देखिए, भर भर के डालना होगा आपको। जैसे आप परोठा के लिए बनाते वैसा नहीं बनाना है आपको। देखिए, अच्छे से थोड़ा सा गीला भी है ना, आप इसे सूखा बनाते हैं ना परोठा के लिए बिल्कुल भी नहीं है, ऐसा आप चलेगा, इसे हम बना सकते हैं। देखिए, अच्छे से स्टफिंग कर लिया हुआ है मैंने यहाँ पे। एक बॉल्स बना ले। देखिए कितना बढ़िया बॉल बन चुका है ना बॉल। चलिए बस सारे ऐसे ही बना लेते हैं। देखिए, आपको बड़ा चाहिए तो आप बड़े बना सकते हैं, छोटे भी बना सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे सारे बॉल बना लिया हुआ है। एक ऐसा छेद वाला छन्नी लिया हुआ है, अगर आपके पास प्लेट है तो वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा घी या फिर तेल लगा सकते हैं, ज़्यादा नहीं लगाना है आपको, थोड़ा सा ही लगाना है। अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। उसके बाद जो हमने सारे बॉल्स बनाया था इसके ऊपर एक एक रखेंगे। देखिए, अच्छे सा तेल लगाने के बाद इसके ऊपर हम बॉल रखेंगे इसके अंदर। देखिए, अच्छे से रख लीजिए।
देखिए, बहुत ही हेल्दी रेसिपी और सेहत के लिए भी बहुत ही हेल्दी है। देखिए अच्छा है सेहत के लिए आप ऐसा रेसिपी बना के खाएँगे तो हेल्दी रेसिपीज आप मटर में पालक या फिर मेथी कोई भी सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं आप अपने मन के अनुसार। देखिए, अच्छे से रख लेते हैं सारे बॉल्स। देखिए, कितना बढ़िया लग रहा है ना। बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा ऐसा। आजकल बच्चे हेल्दी फ़ूड नहीं खाते तो आप ऐसा बना के खिलाएँगे, सब्ज़ी वगैरह नहीं खा रहे तो आप ऐसा बना के खिला सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ पे गैस पर कढ़ाई रखा है, पानी भी उबाल चुके हैं। चलिए भी इसको अच्छे से स्टीम कर लेते हैं। देखिए, इसके ऊपर रख लेते हैं। चलिए इसके ऊपर कुछ ढक लेते हैं ताकि अच्छा सा स्टीम हो सके। देखिए, मैंने यहाँ पे एक प्लेट लिया हुआ है, उसी को ढक लेती हूँ। अगर आपके पास ढक्कन है तो आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, जैसा आपको एडजस्ट लगेगा वैसा आप कर सकते हैं। देखिए, लो टू मीडियम रखकर अच्छे से दस दस मिनट के लिए आपको रखना होगा अच्छे से स्टीम होने तक। देखिए, यहाँ पे अच्छे से स्टीम हो चुका है। चलिए अब इसे निकाल लेते हैं प्लेट को। देखिए, कितना शाइनिंग भी आ रहा है ना इसके ऊपर, बॉल्स के ऊपर हमने ना तेल लगाया कुछ भी नहीं लगाया इसके ऊपर। देखिए कितना शाइनिंग सा बन चुका है। चलिए अब इसे अच्छे से पका हुआ नहीं है, देख लेते हैं। देखिए आप चम्मच या चाकू से ऐसे अंदर तक डाल सकते हैं ताकि अंदर का जो मटर है वो भी अच्छे से पक चुका है। देखिए अंदर से कुछ भी नहीं लग रहा है चाकू के ऊपर, कितना बढ़िया सा हमारा जो स्टीम हो चुका है। चलिए अब इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे। देखिए यहाँ पे ठंडा होने के बाद इसको थोड़ा सा हथेली से प्रेस कीजिए, बीचों बीच रखकर थोड़ा सा प्रेस कर लीजिए। फट जाएगा तो भी चलेगा और भी टेस्टी बनेगा, ऐसा फटेगा तो। देखिए सारे ऐसे ही बना लेते। अगर आप छोटे बॉल्स बनाए तो आप छोटे बॉल्स को ऐसा मत कीजिए, वैसा भी आप कर बना सकते हैं। देखिए अभी तक पूरे से रेडी हुए नहीं है, तरीके से पूरे तरीके से तैयार हुए नहीं। अभी इसको फ्राई करेंगे, शालो फ्राई करेंगे, ज़्यादा तेल में फ्राई नहीं करना है आपको, शालो फ्राई कर लेना है। देखिए यहाँ पे शालो फ्राई के लिए मैंने यहाँ पे तेल डाल चुकी हूँ, अच्छे से तेल भी गर्म हो चुका है, ज़्यादा नहीं डाला, सिर्फ दो टेबल स्पून जितना डाला हुआ है। चलिए इसको अच्छे से शालो फ्राई कर लेते हैं, लो टू मीडियम रखकर। देखिए फटेगा तो और भी टेस्टी लगेगा, आप टेंशन हो रहा है तो फट चुका है कैसे बनाए इसे, तो आप टेंशन मत लीजिए, फटेगा तो और भी टेस्टी लगेगा इसे। देखिए अच्छे से चारों ओर से शैलो फ्राई कर लीजिए इसे, बहुत ही टेस्टी बनेगा ऐसे, बहुत ही सिंपल और टेस्टी भी। आप इसे सुबह के नाश्ते के लिए या फिर शाम के स्नैक्स के लिए कभी भी आप बना सकते हैं, आपके घर में मटर अवेलेबल है तो। आज के ठंड के मौसम चल रहा है तो मटर आसानी से मिल जाते हैं, कहीं भी बाजार में आप जल्दी से ला कर बना सकते हैं, बहुत ही टेस्टी ब्रेकफास्ट आप बना सकते हैं। देखिए हेल्दी भी है, ज़्यादा तेल में भी आपको फ्राई करने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे अगर आप स्टीम करके खाना चाहते हैं तो वैसे भी खा सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा इसको अच्छा सा बनाने के लिए शैलो फ्राई किया हुआ है। देखिए अच्छे से निकाल लेते हैं, देखिए कलर भी चेंज हो चुका है, अच्छा सा फ्राई भी हो चुका है। चलिए अब जो बाकी का है उसे भी ऐसे ही फ्राई कर लेते हैं शैलो फ्राई। देखिए अंदर ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से नरम बन चुके हैं ना। चलिए अब इसे सारे ऐसे ही बना लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसे सॉस के साथ या फिर चटनी के साथ, हरी चटनी के साथ, किसी के साथ भी आप खा सकते हैं। देखिए कितना बढ़िया कलर आ चुका है ना, बहुत ही सिंपल रेसिपी है। चलिए अब इसे तोड़ के अंदर से दिखाती हूँ आपको।
Video पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी आपको मिलते रहेंगे और कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा और ये भी कमेंट करके बताना अगर कोई रेसिपी चाहिए वो भी हम बनाने की कोशिश करेंगे। देखिए कितना बढ़िया सा टेस्टी सा हमारा रेसिपी बन चुका है। चलिए अगले वीडियो में मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और नमस्कार।